आज हम हरी मिर्ची की ऐसी चटपटी और मज़ेदार रेसिपी लेके आए हैं कि आपको देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा और बिना भूख के भूख लग जाएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज का टमाटर लिया है और सौ ग्राम हरी मिर्ची ली है। इसे मैंने साफ पानी से धो लिया है। अब क्या करेंगे, इसके सारे डंठल तोड़ देंगे ऐसे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे डंठल तोड़ दिया है और मिर्ची को अलग कर लिया है। और इसको क्या करेंगे, इसको बीचे बीच मिर्ची जो है इसको बीचों बीच हम चीरा लगाएंगे, लेकिन हमें अलग नहीं करना है। देखिए इस तरह से हमें सारे मिर्ची को इसी तरह से काट लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मिर्ची को काट लिया है। अब टमाटर जो है उसको हम बड़े टुकड़े में काटेंगे, ज़्यादा पतला पतला हमें नहीं काटना है क्योंकि ये पका टमाटर है, हम साथ में डालेंगे तो ये पूरी तरह से गल जाएगा, इसलिए थोड़ा मोटा ही काटेंगे इस तरह से। आप इसकी जगह कच्चे टमाटर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने मिर्ची और टमाटर काट लिया है। चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन लिया है, पैन में मात्र तीन बड़ा चम्मच तेल डाला है मैंने। अब यहाँ पे मैं सरसों के दाने डाल रही हूँ वन टीस्पून। यहाँ पे मेथी सीड जो होता है वो भी एक टीस्पून डालेंगे। और यहाँ पे मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं। मिर्ची के साथ लहसुन की कलियाँ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये कलियाँ दस से पंद्रह है। अब साथ में ही हम मिर्ची को डाल देंगे। अभी हम टमाटर नहीं डालेंगे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक और इसे हम थोड़ा चला देंगे ताकि नमक जो है अच्छी तरह से मिल जाए मिर्ची में। अब यहाँ पे हम कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ पे डाल रहे हैं वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च डाल रहे हैं क्योंकि मिर्ची जो है तीखी होती है, ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ स्वाद के लिए डालेंगे। और इसे थोड़ा हम चला देते हैं। अब यहाँ पे जो हमारी स्पेशल चीज़ है वो है दही। ये देखिए दही एक कटोरी के लगभग है, लेकिन मैंने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। ये देखिए लिक्विड फॉर्म में आ गया है। इसे हम डाल देते हैं। ये जो दही है बहुत ही मिर्ची का स्वाद चेंज कर देता है। और यहाँ पे मैं थोड़ी चला दे रही हूँ और इसे हम दो मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। तो यहाँ पे हमारा दो मिनट हो गया है, चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए मिर्ची जो है बहुत ही सॉफ्ट हो गई है, अच्छी तरह पक गई है। अब यहीं पे हम टमाटर डाल देंगे। जो मैंने टमाटर काटा था वो डाल देते हैं। आप जब भी हरा टमाटर लें तो मिर्ची के साथ ही डालें। ये पका टमाटर है तो हम बाद में डाल दे रहे हैं क्योंकि पहले डाल देते हैं तो ये ज़्यादा पक जाता। अब इसे हम ढक के मात्र दो मिनट के लिए पकाएंगे।
तो यहाँ पे दो मिनट हो चुका है। ये देखिए जो हमने दही डाला था वो पूरी तरह से सूख गई है और मिर्ची और टमाटर पूरी तरह से पक गई है। अब यहीं पर कर देते हैं गैस को बंद और इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। आपने तो मिर्ची की सब्जी बहुत बार बनाई होगी, बहुत बार खाई होगी, लेकिन दही वाली मिर्ची की सब्जी नहीं बनाई होगी। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको आपके फैमिली को बहुत ही पसंद आने वाला है। इसे आप रोटी, दाल, चावल, पराठे के साथ खाएं। और ये video अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ।